प्यारे बच्चों नमस्कार। आज मैं फिर से उसी टॉपिक को आगे बढ़ाऊंगा जो चल रहा था पिछले वीडियो में आपने पढ़ा था, प्रश्नावली पंद्रहवीं, वृत्त की परिधि और उसका क्षेत्रफल, उसी का कुछ भाग शेष रह गया था, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो पंद्रह पॉइंट तीन प्रश्नावली के अंदर वृत्त, आयत, वर्ग, इसका संयोजन हम पढ़ रहे थे। इसमें कुछ क्वेश्चन हमने पढ़ लिए थे, कुछ शेष रह गए थे, वही शेष क्वेश्चन इस वीडियो में हम देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर पाँच के बारे में हम पढ़ेंगे। चार क्वेश्चन हम पढ़ चुके थे पहले। पांचवा क्वेश्चन है, एक वृत्ताकार पार्क की त्रिज्या तीन पॉइंट पाँच मीटर है। इस प्रकार से एक वृत्ताकार पार्क है, इस पार्क की त्रिज्या है वो तीन पॉइंट पाँच मीटर है। इसके चारों ओर इस प्रकार से एक रास्ता बना हुआ है। इस रास्ते की चौड़ाई एक पॉइंट चार मीटर है। फुटपाथ बनी हुई है ये, इसकी चौड़ाई एक पॉइंट चार मीटर है। ऐसे आपने चौराहे देखे होंगे बड़े बड़े शहरों में, इस प्रकार से चौराहा होता है बीच में, उसके चारों ओर इस प्रकार से सर्किल के रोड होती हैं गोलाई में। तो ये तो जैसे वो रोड है, उस रोड की चौड़ाई एक पॉइंट चार मीटर है। ये जैसे वो सर्किल है और उसकी त्रिज्या जो है वो तीन पॉइंट पाँच मीटर है। अब हमें ये बताना है कि ये चारों ओर जो रोड बनी हुई है या ये जो फुटपाथ है, इसका क्षेत्रफल क्या है। तो इस प्रकार से इसका क्षेत्रफल हमें बताना है। बताने के लिए देखिएगा, यहाँ पर दो वृत्त हैं आपके सामने। एक तो अंदर का वृत्त है जिसकी त्रिज्या तीन पॉइंट पाँच मीटर है और दूसरा है बाहर का वृत्त, बड़ा वृत्त पूरा। इसकी त्रिज्या देखिए, यहाँ से यहाँ तक ये आ गई तीन पॉइंट पाँच, प्लस आगे यहाँ से यहाँ तक ये हो गई एक पॉइंट चार, कुल मिलाकर ये पूरी बाहर वाले वृत्त की त्रिज्या हो गई चार पॉइंट नौ। अब बाहर के वृत्त के क्षेत्रफल में से यदि हम अंदर वाला वृत्त है वो घटा दें तो ये भाग आएगा, लेकिन ये प्रक्रिया थोड़ी लंबी होती है, इसलिए मैंने आपको ये रिंग के आकार का एरिया बताया था जिसका नाम होता है वलय या वल्लिका। ये रिंग के आकार के एरिया का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए सूत्र बताया था। इसको सकेंद्रीय वृत्तों से परिबद्ध क्षेत्र भी बोलते हैं। सकेंद्रीय वृत्त वो होते हैं जिन दो वृत्तों का केंद्र एक हो और त्रिज्याएं अलग अलग हों तो वो सकेंद्रीय वृत्त कहलाते हैं।
तो देखिए बड़ी आर जो है आपके पास वो तो आएगी तीन पॉइंट पाँच प्लस एक पॉइंट चार। बड़ी आर यहाँ से लगाकर यहाँ तक, ये पूरी यहाँ तक तीन पॉइंट पाँच और प्लस आगे एक पॉइंट चार, ये तो आ गई चार पॉइंट नौ मीटर। और छोटी आर जो है वो अंदर वाले वृत्त की आर है, ये है तीन पॉइंट पाँच मीटर। अब सकेंद्रीय वृत्तों से परिबद्ध क्षेत्र का क्षेत्रफल, इसे सकेंद्रीय वृत्तों से परिबद्ध क्षेत्र बोला जाता है। और इसका क्षेत्रफल देखिए, पाई कॉमन बड़ी आर प्लस छोटी आर, बड़ी आर माइनस छोटी आर, ये इसका सूत्र है। सूत्र में मान रख देंगे, उत्तर आ जाएगा। पाई का मान बाईस बटे सात, बड़ी आर चार पॉइंट नौ प्लस तीन पॉइंट पाँच और बड़ी आर चार पॉइंट नौ माइनस तीन पॉइंट पाँच, ये आ गया बाईस बटे सात। गुणा में इसको जोड़ दें, नौ और पाँच चौदह, चार तीन सात और एक आठ पॉइंट चार, गुणा में चार पॉइंट नौ में से तीन पॉइंट पाँच घटा दें एक पॉइंट चार। अब इसको काट दें, सात दूनी चौदह पॉइंट दो आ जाएगा। इसको गुणा कर दें, बाईस दूनी चौवालीस, चार पॉइंट चार गुणा में आठ पॉइंट चार। अब इनका गुणा करेंगे तो उत्तर आपके सामने होगा। आठ पॉइंट चार को चार पॉइंट चार से गुणा करना है, चार चौके सोलह का छिक्का हासिल लगी एक, आठ चौके बत्तीस और एक तैंतीस, फिर सोलह तैंतीस छः नौ छः तीन, एक और एक दो अक्षर के बाद पॉइंट लगेगा क्योंकि गिनती करके पॉइंट लगाया जाता है गुणा में। एक अक्षर पर पॉइंट इसमें और एक पर इसमें और गुणा कर रहे हैं तो एक और एक दो अक्षर के बाद पॉइंट लगेगा, तो आ जाएगा ये छत्तीस पॉइंट नौ छः मीटर स्क्वायर। इस प्रकार से आप किसी भी फुटपाथ का या किसी रास्ते का या कोई भी रिंग का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः देखिए, इस प्रकार से एक वृत्त बना हुआ है, वृत्त के अंदर ऐसे एक वर्ग बना हुआ है और इस वृत्त की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर की है। आठ सेमी त्रिज्या वाले वृत्त में से एक वर्ग काटा गया है। तो वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। इसके अंदर जो वर्ग है ये ए बी सी डी एक वर्ग काटा गया है वृत्त में से। इस वृत्त की जो त्रिज्या है वो आठ सेंटीमीटर की है। इस वृत्त की बाहर वाले वृत्त की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर की है। अगर त्रिज्या आठ की है तो ये व्यास जो है ये आठ और आठ सोलह सेंटीमीटर का हो जाएगा। तो लिखेंगे चूंकि वृत्त की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है अतः व्यास दो गुणा आठ बराबर सोलह सेंटीमीटर होगा और जितना इसका वृत्त का व्यास होगा सोलह सेंटीमीटर का, उतना ही इस वर्ग का विकर्ण होगा। देखेंगे चूंकि वर्ग का विकर्ण बराबर है वृत्त का व्यास। अब विकर्ण आपका है बी डी, ये बी डी विकर्ण है और ये इसका वृत्त का व्यास है, तो ये है सोलह सेंटीमीटर का। अब विकर्ण से वर्ग की भुजा ज्ञात करने का एक सूत्र होता है। वैसे तो पता है कि वर्ग का क्षेत्रफल है भुजा की स्क्वायर होता है। और हमने वर्ग हमें वर्ग का क्षेत्रफल ही पूछा है और क्षेत्रफल होता है भुजा की स्क्वायर। अगर हमारे पास इस वर्ग की भुजा होती तो हम सीधे भुजा स्क्वायर में मान रख के निकाल देते, लेकिन प्रॉब्लम तो यही है कि सवाल में भुजा तो दे ही नहीं रखी है, हमें तो दिया है सिर्फ वृत्त की त्रिज्या दी आठ सेमी, इस त्रिज्या से ही पूरा काम चलाना है। इसीलिए ये सारी बातें मैं बता रहा हूँ कि वृत्त की त्रिज्या आठ सेमी है तो व्यास है वो आठ का दुगुना सोलह हो जाएगा। अगर व्यास सोलह हो जाएगा तो ये जो व्यास है इसका, ये इस वर्ग का विकर्ण है, यानी वर्ग का विकर्ण सोलह आ गया। भुजा अभी तक नहीं है हमारे पास, जब भुजा आएगी तब सूत्र लग जाएगा। तो भुजा ज्ञात करने के लिए देखिए सूत्र है भुजा बराबर, अगर वर्ग की भुजा ज्ञात करनी है तो भुजा बराबर विकर्ण बटे रूट दो, ये सूत्र होता है। अगर वर्ग का विकर्ण आपके पास है उसकी आपको भुजा ज्ञात करनी है तो सूत्र लग जाता है भुजा बराबर विकर्ण बटे रूट दो। तो विकर्ण है आपके पास सोलह, तो ये आ जाएगा सोलह रूट दो, भुजा आ गई आपकी। अब सूत्र में लिखे हम तो सोलह बटे रूट दो की स्क्वायर, भुजा स्क्वायर की जगह। अब सोलह की स्क्वायर होती है दो सौ छप्पन, रूट दो की स्क्वायर आ जाएगा दो, दो सौ छप्पन में दो का भाग देंगे तो एक सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपके वर्ग का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, समझने वाली बात यह है कि इस वर्ग की भुजा कैसे आएगी। भुजा के लिए सूत्र आना चाहिए कि अगर वर्ग का विकर्ण आ जाए तो विकर्ण बटे रूट दो ही भुजा होती है। अब देखिए वर्ग वृत्त की त्रिज्या आठ है तो व्यास सोलह हो गया, जो व्यास है वो इस वर्ग का विकर्ण है तो इसका विकर्ण भी सोलह हो गया। विकर्ण के अंदर रूट दो का भाग लगा दिए, इसलिए ये आ गई भुजा। अब भुजा आ गई तो भुजा स्क्वायर क्षेत्रफल होता ही है, इसमें मान रख दिया और क्षेत्रफल आ गया सामने। तो आगे क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर सातवां, सातवां क्वेश्चन है हमारे पास। एक आकृति दी गई है, उस आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल हमें बताना है। आकृति है हमारे पास इस प्रकार से, इस प्रकार से एक चतुर्थांश दिया हुआ है।
जब कोण नब्बे डिग्री का हो तो वो चतुर्थांश ही होता है। किसी त्रिज्याखंड का कोण नब्बे डिग्री का हो जाए तो वो चतुर्थांश होता है। इस प्रकार से चौदह सेंटीमीटर का एक चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या का चतुर्थांश दिया है। ओ ए बी, सॉरी नामांकन गलत हो गया है, ए बी और सी। इसमें इसने बताया है कि यहाँ पर एक रेखा है बी सी, इसमें एम बिंदु केंद्र है। इस एम पर प्रकार रख करके इतना खोलकर या बी सी को व्यास मानकर एम पर रख लिया, बी सी को व्यास बना लिया तो इतनी त्रिज्या हो गई। इतना प्रकार खोल करके एक अर्धवृत्त की रचना की गई है ऐसे, और इस भाग को छायांकित किया गया है। इस भाग का क्षेत्रफल हमें बताना है। तो देखिए ये न तो कोई त्रिज्याखंड है और न ही कोई लघुवृत्तखंड है, इसलिए न तो कोई त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल का सूत्र काम आने वाला है और न ही कोई लघुवृत्तखंड का, क्योंकि इसमें कोई जीवा नहीं है, कोई त्रिज्या नहीं है, दो चाप हैं, दो चाप के बीच में एरिया है ये। इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए देखिए ये इतना पार्ट जो यहाँ तक दिया है इसने चतुर्थांश, ये इसके अंदर एक पार्ट दिया है, ये इस पार्ट में ये यहाँ पर जीवा खींच करके बी सी, ये जो पार्ट है इसमें जीवा है ये बी सी, ये जीवा इस चाप के बीच में ये जो एरिया है इस एरिया का क्षेत्रफल हम निकाल सकते हैं लघु वृत्तखंड के क्षेत्रफल के सूत्र से, क्योंकि ये लघु वृत्तखंड है, एक चाप और एक जीवा है। और इस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल यदि आ जाएगा तो देखिए ये आधा वृत्त है इस बी सी से ऊपर का, आधे वृत्त में से अगर हम इसका क्षेत्रफल घटा देंगे तो इसका आ जाएगा। तो पूरी बात समझने के लिए ये बात दिमाग में आनी बहुत ज़रूरी है कि सबसे पहले हमें ये जो लघु वृत्तखंड दिखाई दे रहा है नीचे, ये जो मैंने अलग दिखाया है इतना भाग, इसका क्षेत्रफल निकलना ज़रूरी है। इसका क्षेत्रफल जब निकल जाएगा तो फिर हम आधे वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे, आधे वृत्त में से ये वाला भाग घटा देंगे तो ये बच जाएगा। अब निकालने की प्रक्रिया देखिए कैसे निकलेगा।
सबसे पहले तो देखिए थीटा का मान है हमारे पास नब्बे डिग्री, क्योंकि ये चतुर्थांश है इतना इतना। आर बराबर है हमारे पास चौदह सेंटीमीटर। तो देखेंगे लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, इस भाग का मैं क्षेत्रफल निकाल रहा हूं जिसको मैं छायांकित कर रहा हूं। अब इतने भाग का, इस पे सूत्र लग जाएगा पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री माइनस are square बटे दो साइन थीटा। अब देखें पाई का मान है हमारे पास बाईस बटे सात, आर देखिए इसकी चौदह है, चौदह गुणा में चौदह गुणा में थीटा का मान नब्बे बटे में तीन सौ साठ डिग्री माइनस are चौदह गुणा में चौदह बटे में दो, थीटा के स्थान पर साइन नब्बे डिग्री लिख सकते हैं हम, क्योंकि थीटा का मान नब्बे है और इस साइन नब्बे का मान एक होता है, इसकी जगह एक लिखा जाएगा, साइन नब्बे का मान एक होता है। अब इसको कटे तो काट दो, नौ चौके छत्तीस चार आ जाएगा, ये सात से काटें तो सात दूनी चौदह दो आ जाएगा, ये दो से काटें तो दो दूनी चार दो आ जाएगा, यहाँ इस दो से फिर काटें तो दो सात चौदह सात आ जाएगा। यहाँ पर सब कुछ कट चुका है, सिर्फ बाईस और सात बचा है। यहाँ पे देखिए दो का भाग चौदह में सात आ जाएगा। अब ये तो आ गया बाईस गुणा सात माइनस ये आ गया चौदह गुणा सात, ये आ गया बाईस सात एक सौ चौपन माइनस ये आ गया चौदह सात अठानवे, ये आ गया छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपके इस भाग का क्षेत्रफल आ गया लघु वृत्तखंड का। अब अगर ये पूरा आधा वृत्त है इसको छोड़ दें तो ये आधा वृत्त है, आधे वृत्त में से इस भाग का क्षेत्रफल हम घटाएं तो ये भाग बचेगा और इसी भाग का क्षेत्रफल हमें निकालना है। तो देखें कैसे निकलेगा। सबसे पहले तो हमें अर्धवृत्त की त्रिज्या चाहिए, क्योंकि हम अर्धवृत्त का क्षेत्रफल तब निकाल पाएंगे जब हमारे पास इस त्रिज्या का मान हो, ये आधी त्रिज्या या पूरे व्यास का मान हो। तो पूरे व्यास का मान हम निकाल सकते हैं। ये एक समकोण त्रिभुज है आपका बी ए सी, समकोण त्रिभुज में समकोण के सामने की भुजा ये कर्ण है, इस कर्ण को हम ज्ञात करेंगे पाइथागोरस प्रमेय लगा करके।
पाइथागोरस प्रमेय में सूत्र होता है कि आधार की स्क्वायर प्लस लंब की स्क्वायर बराबर होती है कर्ण की स्क्वायर। अब ये त्रिज्या चौदह है तो ये भी त्रिज्या है चौदह ही होगी, यानी त्रिभुज का आधार भी चौदह है, लंब भी चौदह है, कर्ण हम ज्ञात करेंगे। तो त्रिभुज बी ए सी में पाइथागोरस प्रमेय से लिखेंगे कर्ण की स्क्वायर बराबर आधार की स्क्वायर प्लस लंब की स्क्वायर। अब आधार भी चौदह है, लंब भी चौदह है। अब जब भी वैसे तो इसको हल करने के लिए हम ऐसे करेंगे कि एक सौ छियानवे प्लस एक सौ छियानवे ये आ जाएगा तीन सौ बानवे। कर्ण की स्क्वायर हटाएंगे इधर से, इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर से वर्गमूल निकालना पड़ेगा तीन सौ बानवे का। जैसे इस साइड की स्क्वायर हटेगी तो इस साइड में रूट लगेगा, इस साइड की स्क्वायर हटती है तो इस साइड में रूट लगता है, क्योंकि स्क्वायर हटाने का मतलब पूर्ण वर्ग संख्या का वर्गमूल निकालना होता है। तो इसका वर्गमूल निकालने पर तो कर्ण आ गया और इसका वर्गमूल निकालेंगे तो तीन सौ बानवे का वर्गमूल निकालें तो तीन सौ बानवे के अभाज्य गुणनखंड कर दें, दो का भाग जा रहा है एक सौ छियानवे और फिर भाग जा रहा है सात का, सात दूनी चौदह, बच गए पाँच, सातों आठ छप्पन है, फिर सात का जा रहा है सात चौके अट्ठाईस, फिर दो का जा रहा है, फिर दो का जा रहा है। तो जोड़े में से एक लेना होता है तो एक दो आ जाएगा, एक सात आ जाएगा, इसका जोड़ा नहीं बन रहा इसलिए ये रूट में आ जाएगा, सात दूनी चौदह रूट है दो आ जाएगा। यानी अगर इसका वर्गमूल हम निकालेंगे तो चौदह रूट दो आ जाएगा। लेकिन ये लंबी प्रक्रिया हो गई, बहुत सारे बच्चों को तो वर्गमूल निकालना भी नहीं आता, इसलिए सीधा सा शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ। जब दो संख्याएं एक जैसी आएं और उनके ऊपर स्क्वायर लगी हुई हो, कोई भी संख्या है, चाहे जैसे चौदह की स्क्वायर प्लस चौदह की स्क्वायर, इसका तो चलो मान लो कि जिस बच्चे को वर्गमूल निकालना आता है वो तो निकाल सकता है, लेकिन यदि यही संख्या ऐसे आ जाए कि sine square theta plus sine square theta और इस पर रूट लग जाए तो फिर क्या करोगे? तो सीधी सी बात यह है कि इसके अंदर इनका जोड़ दो sine square theta, sine square का वर्गमूल तो साइन थीटा आ जाएगा और रूट में दो आ जाएगा। तो सीधी सी बात यह है कि जो संख्याएं आई हुई हैं यहाँ पर एक जैसी जो दो संख्याएं आई हुई हैं वो संख्या तो बाहर निकल जाएगी, स्क्वायर हट जाएगी और उसके साथ रूट दो लग जाएगा। इसी के अनुसार जैसे इसमें देखिए चौदह की स्क्वायर चौदह की स्क्वायर था तो चौदह तो आ गया रूट से बाहर और साथ में रूट दो आ गया जैसे इसमें आया। कोई भी हो चाहे a square plus a square, अगर दो एक जैसी संख्या है तो किसी वर्गमूल निकालने की या कुछ करने की जरूरत नहीं है, ए रूट दो आएगा। जैसे कोई भी संख्या आ जाए पाँच की स्क्वायर प्लस पाँच की स्क्वायर और इसके ऊपर रूट है, वर्गमूल निकालना है तो इसको कहीं भी हल करने की जरूरत नहीं है, सीधा पता है कि पाँच रूट दो आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसको भी हम लिख सकते थे चौदह रूट दो सीधे, जब वर्गमूल निकालना था, जैसे स्क्वायर हटाएंगे। अब ये तो आ गई आपकी बी बीसी की लंबाई, व्यास आ गया अर्धवृत्त का, हमें निकालनी है अर्धवृत्त की आर। तो आर बराबर ये व्यास आ गया आपका चौदह रूट दो, त्रिज्या उसकी आधी होगी तो चौदह रूट दो बटे में दो, दो का भाग चौदह में देंगे तो सात रूट दो आ गई आर। ये आर आ गई इस अर्धवृत्त की, इसकी हमें जरूरत नहीं है। अब ये जो आधा वृत्त बना हुआ है पूरा, ये इस आधे वृत्त की त्रिज्या आ गई हमारे पास सात रूट दो। इस अर्धवृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं अब हम। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल हो गया एक बटे दो पाई आर की स्क्वायर, एक बटे दो गुणा बाईस बटे सात गुणा आर है इसकी सात रूट दो, तो सात रूट दो गुणा सात रूट दो। अब देखिए सात से सात कट जाएगा, ऊपर रह गया बाईस गुणा सात गुणा रूट दो को रूट दो से गुणा करें दो, बटे में आ गया दो, दो से दो कट बाईस आते एक सौ चौपन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस पूरे भाग का क्षेत्रफल आ गया एक सौ चौपन सेंटीमीटर स्क्वायर। इसमें से ये वाला भाग जिसका क्षेत्रफल आपने निकाला था छप्पन, वो घटा दें तो ये जो भाग है आपका ऊपर छायांकित, इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर एक सौ चौपन अर्धवृत्त का क्षेत्रफल है, इसमें से लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल घटा देंगे छप्पन, तो अट्ठानवे सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। अब ये तो मैंने सारे पार्ट अलग अलग खोल करके आपको बताए हैं, यदि आप निकालना चाहें तो इसको एक साथ भी निकाल सकते हैं। तो बाकी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे हम।